आप किसी की सांस की जाच करते हैं तो उन्हें मृत खोशित कर सकते हैं, लेकिन वे अभी भी सम्वेदनाय महसूस कर सकते हैं। चीन में उडान की एक पूरी पर्दती हैं। आपने उन फिल्मों को देखा होगा जहां उन्हें ओडान में महारत हासिल है और वे थोड़ा बहुत यहां वहां उड़ सकते हैं। इसे सक्रिये बनाने के लिए योगा भास्या हैं। अगर व्यान घटने लगता है तो आपके जीवित होने के बावजूत शरीर सडने लगेगा। कुछ प्रकार के सामके जहर हैं जो ऐसा कर सकते हैं। यही कारण है कि इस संस्कृती में 14 दिनों तक चलने वाली रस्मे हैं। सद्गुरू, आपने जीवन के बारे में बताया और इससे एक बड़ा सवाल खड़ा होता है जो डॉक्टर्स जीवन के बारे में रखते हैं। अब वे कहते हैं कि हमारे शरीर में एक खरब कोशिकाएं हैं। और इन में से प्रतेक कोशिका अपने आप में जीवित है और जब आप कहते हैं कि रोगी जीवित नहीं है या सिर्फ इतना है कि मस्तिश्क दो या तीन मिनट के बाद मर जाता है लेकिन शरीर का एक बड़ा हिस्सा अभी भी जीवित है वो आप बदल गया है डॉक्टर कह रहे हैं कि मस्तिश्क दस दस घंटे तक जीवित रहता है आज ये नया है तो वा मर चुका है लेकिन मस्तिश्क जीवित है उसकी तवचा, उसकी मांसपेशियां, उसकी हड़ियां कई घंटों तक जीवित रहती है तो जब हम कहते हैं कि वा मर चुका है लेकिन उसके शरीर का एक बड़ा हिस्सा अभी भी जीवित होता है और ये कोशिकाएं मरीज के मर चुकने के बाद भी अगर आप कोशिकाओं को लेते हैं और उन्हें एक कल्चर आप में से जो हर दिन शेव कर रहे हैं आपके मरने के बाद भी हमें फिर भी आपको शेव करना पड़ेगा आपको ये पता है इसलिए मैं तयार हूँ अभी आपने पूछा कि जब कोई मर चुका है तब भी कोशिकाओं कुछ कोशिकाओं सक्रियक क्यों रहते हैं ये दर्ज किया गया है कि दस घंटे तक बहुत सारी गतिविधियां होती हैं और असल में मस्तिश्क एक खास तरह की गतिविधि में चला जाता है और आखिर के कुछ बहुत ही चौंकाने वाले तत्मों को पैदा करता है किसी के मेडिकल रूप से मृत होने के 10 घंटों के अंदर जैसा कि मैंने कहा मृत शरीर की 10-11 दिनों तक शेव की जाती है ऐसा इसलिए है जिसे हम शारीरिक स्तर पर जीवन कह रहे हैं वो कई अलग स्तरों पर एक प्रणाली है इसमें हार्डवेर है और इसमें सॉफ्टवेर है आप तो हार्डवेर की किंदर में हड्डियों के सॉफ्टवेर भी उतना ही महत्वपूरून है वरना एक कोशिका को कैसे पता चलेगा कि ये एक मानव कोशिका है कि ये एक सुवर की कोशिका या पेड की कोशिका या कुछ और नहीं है। इसे कैसे पता चलता है? क्यूंकि ये एक पूरा सॉफ्ट्वेर मौजूद है, या दाश्ट हैं। विकास मुलक यादश्ट, अनुवान्शिक यादश्ट, कार्मिक यादश्ट, सिस्टम में हर कोशिका में विभिन ब्रकार की यादश्ट भरी गई हैं, ताकि ये कभी ब्रहमित ना हो। अगर आप तीन दिनों तक कुट्टे का भोजन खाते हैं, तो आप कुट्टा नहीं बनेंगे हैं न, क्यूंकि इसमें स्मृती बनी हुई हैं। यो एक पूरा सॉफ्ट्वेर है, सॉफ्ट्वेर पैकेज असल में हार्डवेर से बड़ा है, बहुत बड़ा, और ये उस उर्जा से संचालित हैं, जिसे हम जीवन शक्ती के रूप में मान रहे हैं। योग में हम इसे प्राण कहते हैं। ये पांच बुनियादी आयामों में खुद को अभिव्यक्त करता है। इसके दूसरे रूप भी हैं, जो बहुत जटिल हैं। मैं पांच मूल रूप। इनके अलग-अलग कार्या हैं। प्राण का संबंध सांस, श्वसन क्रिया और विचार प्रक्रिया से है। अगर प्राण वाईू शीन हो जाती, तो आपकी श्वसन क्रिया चली जाएगी। तो तुरंथ डॉक्टर जांच करते हैं और कहते हैं ये मर चुका है। वे उनकी छाती को पंप करने की कोशिश करेंगे, अगर सांस वापिस नहीं आई, तो वो मर चुका है। श्वसन प्रक्रिया और आपके फेंफिडों का काम सीधे तोर पर जुड़े हुए हैं। एक बार श्वसन बंध हो जाता है, तो वो प्रक्रिया स्वभाविक रूप से खत्म हो जाएगी। तो प्राण वाईयू जा चुकी है, ऐसा नहीं है कि ये एक के बाद एक जाएंगी, वो एक ही समय में जाएंगी, लेकिन एक के जाने का मतलब है कि ये चला गया है। अगर समान वाईयू चली जाती है, ये सिस्टम में गर्मी पैदा करने का कार्य करती है। तो एक बार अपान वाईयू एक बड़े स्तर पर घटने लगती है, तो इसका समवेदी पहलू हमें ये समझना चाहिए, आप किसी की सांस की जांच करके उन्हें मृत गोशित कर सकते हैं, लेकिन वे अभी भी समवेदनाओं को महसूस कर सकते हैं। ऐसे कई मामले सामने आये हैं, जहां लोग घबरा गए हैं, क्यूंकि एक मृत शरीर में थोड़ी हरकत हुई थी, ऐसा बार-बार कई-कई बार हुआ है, कि जब किसी को मेडिकल दृष्टी से मृत गोशित कर दिया गया था, लेकिन शरीर में फड़कन हुई, जो बहुत हलके तरीके से होती है, क्यूंकि समवे का हलकापन भी चला जाता है, जब मैं हलकापन कहता हूँ, देखिए, आप वजन में 70 या 80 या जो भी संख्या में हो, मुझे शमा करें, हो सकता है कि आपका वजन 50 या 55 किलोग्राम हो, जो भी आपका वजन है, मान लीजे आप अभी बहुत खुश और जीवन्त हैं, आपको खुद पर 50 किलोग्राम का वजन महसूस नहीं होता है, है ना, लेकिन वजन मौझूद है, अगर आप वजन के मशीन पर खड़े हैं, तो ये दिखाएगी, लेकिन जब आप चलते हैं, तो ये महसूस नहीं होता, क्योंकि ये उदान एक उच्छाल पैदा करता है, इससे लाउचिंग टाइगर या ऐसा ही कुछ, क्या, हाँ, तो ये उदान की संस्थाएं हैं, जहां उन्होंने उदान में महारत हासिल की है, जहां वे हवा में थोड़ा बहुत यहां-वहां तैर सकते हैं, खैर फिल्मों में थोड़ा बढ़ा चड़ा कर होता है, लेकिन शरीर ज रूप से संभव नहीं लगता था, वे उतनी उचाई तक उचले, जिसे सभी भौतिक विज्यानिकों ने बिल्कुल असंभव माना, लेकिन सिर्फ ज्यादा उचाल पैदा करके वो उस तर से आगे निकल गए, तो उदान उचाल को तै करता है, एक बार जब उदान कम होना चुरू होता है, अचानक शरीर भारी हो जाता है, वजन हमेशा वही रहता है, वजन नहीं बढ़ता, लेकिन अब आप ज्यादा वजन महसूस करते हैं, क्योंकि उदान चला गया है, डॉक्टरों को ये पता हो सकता है, शायद डॉक्टर ये काम नहीं करते, जो लोग आपको व्यान कहते हैं, इसकी प्रकृती सनरक्षन की है, अगर व्यान घटने लगता है, तो आपके जीवत होने के बावजुद, शरीर सडना शुरू हो जाएगा, कुछ खास तरह के सांप के जहर हैं, जो ऐसा कर सकते हैं, अगर वो आपको काडते हैं, तो आप मरेंगे र हो जाएगी, योग में ऐसी पद्धितिया हैं, जहां हम चाहते हैं कि सभी सातों लगभग एक साथ ही निकलें, हम चाहते हैं कि ये सभी एक डेड़ घंटे के भीतर ही चले जाएं, सामान्यम रित्यू की स्थिती में ये उस व्यक्ति की उम्र पर निर्भर करता है कि कोई ख संस्कृति में आपके पास 14 दिनों तक चलने वाले अनुष्ठान हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि व्यान अभी भी मौजूद हो सकता है, क्योंकि जब आप किसी व्यक्ति को दफनाते हैं, तो व्यान अभी भी वहां मंडरा सकता है, तो 14 दिन तक यही कारण है कि एक संसकार की चिताबर डाल दिया, तो उन्होंने इसे 4 घंटे तक बढ़ा दिया, 4 घंटे के भीतर आपको 10 संसकार कर देना चाहिए, लेकिन आजकल कुछ और मुद्दे हैं, इसके बारे में हर तरह के मुद्दे हैं, तो लोग एक दिन, दो दिन इंतजार करते हैं, बेटी अ गोशित करते हैं, ठीक, इसमें अंतर है, तो जब आप उन्हें मृत गोशित करते हैं, तो आपके लिए वो मर चुके होते हैं, जहां तक उस व्यक्ति का सवाल है, एक तरह से, उसके साथ जो हुआ है, वो ये है कि वो शरीर से निकल गया है, उसने अपना शरीर खो दिया है जीवन भर, वो यही सोचता रहा कि वो एक शरीर है, उसे कभी एहसास नहीं हुआ कि हम जो भौत एक पदार्त डोते हैं, वो इस धरती से एक ठा किया हुआ है। उसने कभी इसका एहसास नहीं किया, जब वो अचानक शरीर से बाहर खिसक जाता है, तो वो शरीर के आस-पास तो इस संस्कृती में हमने कहा कि जिस शन हम निश्चित हैं कि कोई व्यक्ति पक्के तौर पर मर चुका है, तो आपको तुरंत उसका अंतिम संस्कार कर देना चाहिए, क्यूंकि ये उस मृत व्यक्ति के लिए अच्छा है, ताकि उसे पता चल जाए कि खेल खत्म हो गया है, और ये जीवित लोगों के लिए भी अच्छा है, आपने देखा होगा कि अगर कोई व्यक्ति जो आपको बहुत प्रिय है, मर जाता है, और उसका शरीर यहां पड़ा है, तो आपको मती भ्रह्म होता रहता है, हो सकता है कि वो बस सो रहे हों, हो सकता है कि वो ओट पैठे है और हो सकता है कि कोई चमतकार हो जाए, शायद कुछ और हो जाए, ये अनवश्यक रूप से चलता रहेगा, आप देखेंगे कि लोग रो रहे हैं और बड़ा भावनात्मक नाटक हो रहा है, लेकिन जिस पल आप उनका अंतिम संसकार करते हैं, तो आप देखेंगे कि हर क्या आपने इस पर गौर किया है? हमेशा, क्यूंकि अब हर कोई जानता है कि खेल खत्म हो चुका है, तो ये जीवेत के लिए है और ये मृतक के लिए है, तो जीवन के द्वारा इस सिस्टम को छोड़ने के संबंध में ये बहुत उल्जा हुआ है, ये कोई बुलबुला नहीं है जो फूटकर ऐसे चला जाएगा, ये चरण बद्ध तरीके से निकलता है क्यूंकि ये चरण बद्ध तरीके से अंदर आया है और ये चरण बद्ध तरीके से ही जाएगा.